Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है और ये वीडियो काफी मज़ेदार होने वाली है क्योंकि एक नई ट्रिक के बारे में बताएंगे जिससे आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा रो और कॉलम तलाशने में आपको दिक्कत नहीं होगी पड़े से पड़े डेटा से आप रो एन कॉलम लेके आ सकते हैं कैसे लेके आ सकते हैं यह दिखाता हूँ मैंने इहाँ पर टाइटल मैंने लिख रखा है आपको यहाँ से जो भी सब्जेक्ट का रो नंबर या जो भी स्चुडेंट का रो नंबर या जिस सब्जेक्ट का कॉलम नंबर पता करना हो और असानीक साथ पता कर सकते hazardous हैं यहाँ पर suppose किजिए हमको पता करना है कि Siam का जो row number है वो कौन सा है ठीक है अभी तो यहाँ आपको दिखाई पढ़ रहा है कि row number 2 है लेकिन बड़ा data होगा बार-बार यह करना काफी irritating हो जाता है तो यहाँ पर आप match का formula लगा यह मैच लगा लिए हमने और फिर यहाँ पर name of student में हमें से हम मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पर देखिए इसको पूरा हमने select कर दिया एक फोर दबा के फ्रीच कर दीजे फ्रीच करना यानि dollar लग जाएगा सब के पहले row और column के पहले dollar लग जाएगा तो यह dollar लग चुका है आप देखी सकते है फॉमा देंगे अब य जादू होने वाला है जो मैं आपको दिखाना चाहता था तो यहाँ पर 3 आ रहा है अब इस 3 का क्या मतलब हुआ वो मैं आपको समझाने वाला हूँ तो देखिए यहाँ पर जो 3 आया है इसका मतलब यह है कि आपका जो श्याम है वो तीसरे row में लिखा हुआ है यहाँ पर यह पता करने के लिए match लगाना है ठीक है आपको क्या पता करना है total marks पता करना है आप यहीं से choose कर सकते हैं मैंने यहां पर भी लिख रखा है तो मैं यहां से भी choose कर सकता हूँ यह choose कर लिया हमने ठीक है total marks कॉमा दिया अब यह total marks हमें मिलेगा कहां तो 0 दे दीजे और बंद कीजे, interface कीजे दसवे column में लिखा हुआ है चलिए एक बार पता भी कर लेते हैं कि दसवे column में है भी की नहीं है ठीक है, तो कैसे पता करेंगे यहाँ पर देखें, यह 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5, 6, 7, 8, 9, और यह 10 यानि total marks दसवे column में है, इसी तरह से आपको कुछ भी पता करना हो तो आप कर सकते हैं, जैसे suppose कीजिए, आपको पता करना है, कि रादिका का row number कौन सा है, तो यहाँ पर match लगाईए, इस तरीके से, और फिर, रादिका नाम आप कहीं पर भी लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पूरा heading ही select कर लिया, लिख करके भी select कर सकते हैं, बस नाम की spelling सही होनी चाहिए, इसको select कीजिए, gap नहीं होना चाहिए बीच में, comma दीजिए, और फिर, अब आपका जो row heading है, वो यही है, इस पूरे को अब select कर लिजिए, ना एक भी कम होना चाहिए, ना एक भी ज़्यादा, app 4 दबा के freeze कीजिए, app 4 दबाने से freeze हो जाएगा, comma देंगे, exact match के लिए तो 0 ही देते हैं, बंद करेंगे, interface करेंगे, 14 row में है, चलिए एक बार देख लेते हैं, यह देख सकते हैं, ठीक है, आर यह बात समझ में की नहीं, तो अगर आपको कुछ भी पता करना हो, तो match formula के मतद से easily पता कर सकते हैं, यह बात आपके समझ में आ गई होगी, अगर आपको यह video पसंद आया, तो आप जिशेर करें, thank you for watching this video.